आजसु पाटी ने इस पूरे अप्रील मा को सामाजिक नियाए माँ के रुप में भोसित किया थे जिसके तहद हम लोगों ने कई एक कार्चकरम पूरे माँ हम लोगों ने आयरजित किया तीस तारिक को पूरे प्रदेश सस्तरी कार्चकरम और इस माह का आंतिम कार्चकरम होगा सामाजिक नियाए मार्च के रुप में तीस अप्रेल को सामाजिक नियाए मार्च जो मौराबादी बापू बाटिका के जगह से सुरू होगा और हर्मु मैदान में आकरके इसका समापन होगा यह मार्च मुख्रुप से उन तमाम बिंदों को जो जार्खन के समाजिक के विशेयों को लेकर के जो राज सरकार ने घोसना किया था कि हम सरकार में आने के साथ ही नियाए करेंगे जो आज तक नहीं हुआ हम उस नियाए की बात को लेकर के ही सामाजिक नियाए मार्च कर रहें जिसमें पाहला जातिय जन्गना एवं पिछडों की अबादी के अनुरूप आरक्षन सुनिस्चित करने के संदर अभी नगर निकाय का चुनाओ नगर निकाय का टर्म समाप्थ हो गया आज हमने पेपर में पढ़ा कि जैसे ही समाप्ती होगी पदादी कारी होगे स्वतर उनके हाथ में चला जाएगर वो ही इस कार्च को देखेंगे सरकार यह भी तैय नहीं कर पाया कि इतने तारिक को जब इसका अंध होगा उससे पहले चुनाओ करा पाये चुनाओ नहीं करा पाना यह सरकार की जबाब देही थी अब सरकार पदादी कारियों के भरो से नगर निकाय के जितने वी बित्ति यह है इसको लूटने का योजिना बना देगे हम असपस टूप से कहना चाहेंगे चुनाओ करने से पहले ट्रिपल टेस्ट हो और ट्रिपल टेस्ट के आधार पर ही नगर निकाय की चुनाओ हो अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले